आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला यह शेर में या निफ्टी-फ्टी इंडेक्स में 1.1.2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था lockdown में जब lowest point पे market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए 1. लंबी यूदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले 3. जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share nifty से better है या नहीं यानि की पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1.1.2014 को 1.00.000 रुपए इस share में invest किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस share में invest किये हुए 1.00.000 रुपए हो गई मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1.1.2014 के दिन 1.00.000 रुपए निफ्टी 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1.1.2020 के दिन निफ्टी 50 में invest किये हुए 1.00.000 रुपए हो गई March 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता Third point Share ने जीता Overall Share जीता चार्ट में देखते है एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये Share और Nifty का Index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो कई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये Share ने कितने percentage का return दिया Stock Market में अगर return ज्यादा है तो risk भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं bank FD तोड़कर Share खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला chart जो 1-1 2020 से 31st March 2020 का है ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहां पर Share मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहां पर Share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहां पर Share मजबूत रहा थैंक यू